Hello friends, welcome back to my channel. Friends, आज मैं आपके साथ टर्किश mutton seekh kebab की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ, जिसे हम घर में बनाएंगे बहुत ही आसान और सिंपल तरीके से, वो भी घर के मसालों से। तो चलिए friends, Turkish mutton seekh kebab बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए हमें चाहिए होंगे प्याज, हरी शिमला मिर्च और लाल शिमला मिर्च। अगर आपके पास रेड शिमला मिर्च है तो इसका यूज़ कीजिए, नहीं तो आप ग्रीन शिमला मिर्च का भी यूज़ कर सकते हैं। और अब इसे हमें रफली चॉप कर लेना है और फिर अब इसे हम डालेंगे चॉपर में और चॉपर की मदद से इसे हमें चॉप करना है बिल्कुल बारीक। अगर आपके पास चॉपर नहीं है तब आप चाकू की मदद से बिल्कुल ऑमलेट के प्याज की तरह बारीक चॉप कर लें, तब भी आपका काम चल जाएगा। मगर इसे बिल्कुल बारीक चॉप करना है, इस बात का आप ख्याल रखें। और ये देखिए, मैंने चॉपर की मदद से बिल्कुल बारीक चॉप किया है और इसे एक बाउल में निकाल लेना है। और अब इस तरह से हमें इसे निचोड़ लेना है ताकि इसका जो एक्सेस पानी है वो निकल जाए और ये जो हमारी सब्ज़ी है इसे हमें यूज़ करना है। अगर इस पानी के साथ आप कीमे में इस सब्ज़ी को यूज़ करेंगे तो कबाब टूटने का डर होगा, इसलिए ये जो पानी एक्सेस निकला है इसे हमें निकाल लेना है और इस बची हुई सब्ज़ी का ही हमें यूज़ करना है। टर्किश mutton seekh kebab बनाने के लिए मैंने 300 ग्राम मटन का कीमा लिया है। इसे आप चिकन से या बीफ से भी बना सकते हैं, मगर ये बिल्कुल बारीक पिसा होना चाहिए। और अब इसमें हम ये सब्ज़ी मिला लेंगे जिसे मैंने बारीक चॉप किया था। साथ में 2 tablespoon ginger garlic paste add करना है, हाफ टेबल स्पून कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर ऐड करना है, हाफ टेबल स्पून काली मिर्च पाउडर ऐड करना है, हाफ टेबल स्पून ज़ीरा पाउडर ऐड करना है, हाफ टेबल स्पून धनिया पाउडर भी ऐड कर लेना है और साथ में हाफ टेबल स्पून देगी लाल मिर्च पाउडर ऐड करना है। और फिर इसमें हम कुटी हुई लाल मिर्च ऐड करेंगे। लाल मिर्च आप अपने टेस्ट अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर लीजिएगा। फिर हम इसमें नमक शामिल करेंगे। नमक भी आप अपने टेस्ट अकॉर्डिंग डालिए। साथ में हाफ टेबल स्पून गरम मसाला पाउडर, ये घर का गरम मसाला पाउडर है। और अब इसमें हमें डाल लेना है बारीक कटा हरा धनिया और हरी मिर्च। इन सारे मसाले को कीमा में डाल लेने के बाद अब इसे हमें अच्छे से मिक्स करना है ताकि कबाब की जो बाइंडिंग हो वो बेहतरीन हो, कबाब गिरे नहीं सीख से और टूटे भी नहीं। अगर आप इसे चिकन में बना रहे हो तो इस कीमे में आप अलग से 2 चम्मच देसी घी ऐड कर लें। चूँकि मैंने मटन का कीमा लिया था तो इसमें अलग से फैट मिलवा लिया था। और ये देखिए कीमा अच्छे से मिक्स हो गया है। तो इसे 10 से 15 मिनट तक हमें एक साइड रख देना है ताकि कीमे में सारे मसालों का फ्लेवर अच्छे से मिक्स हो जाए और कीमा अच्छे से सेट हो जाए।
क्योंकि हमें तुर्किश seekh kebab बनानी है, इसके लिए हमें फ्लैट सीख चाहिए होंगे। तो फ्लैट सीख हमने घर में इस तरह से बनाया है, ये मैं आपके साथ शेयर करती हूँ कि इसे कैसे बनाना है। ये देखिए, इस तरह से स्कीवर्स लेना है और इसे एक जगह सेट करने के लिए सबसे पहले हम इस तरह से सेलो टेप से आपस में चिपका लेंगे। पहले नीचे इस तरह से पकड़ के चिपकाएंगे और फिर ऊपर की साइड इसे चिपका लेना है। और अब फॉयल पेपर लेना है और फॉयल पेपर को भी इस तरह से कट कर लेना है। जितना आपके स्क्वायर्स की लंबाई है उसी शेप में हमें इसे कट करना है और ये देखिए इस तरह से फोल्ड करना है। अगर आपके पास इस तरह की स्कीवर्स नहीं है या फॉयल पेपर नहीं है, अगर आप ये नहीं बना सकते हैं तो इसे आप नॉर्मल सीख में भी बनाकर तैयार कर सकते हैं। टेस्ट बिल्कुल सेम रहेगा, बस ये है कि इस Turkish seekh kebab को फ्लैट सीख पे बनाया जाता है, इसलिए हमने इस तरह की शेप दी है अपने कबाब बनाने के लिए। 15 से 20 मिनट ऑलमोस्ट हो चुके हैं और कीमा अच्छे से सेट हो गया है। तो चलिए अब हम कीमा को एक बार फिर से मिक्स कर लेते हैं और फिर सीख में हम कबाब लगाना शुरू करते हैं। सबसे पहले हाथ में पानी लगाना है और पानी लगाने के बाद इस तरह से हमें एक छोटा सा पोर्शन उठाना है और उसका बॉल बनाना है और उसके बाद इस सीख पे हमें धीरे-धीरे इस तरह से सेट करते जाना है। आप बीच-बीच में थोड़ा सा हाथ को पानी से गीला कर लें और ये देखिए, जब ये कबाब की शेप आ जाए तो हमें फिंगर से इस तरह से दबा देना है ताकि इसमें Turkish seekh kebab की शेप आ जाए। ये देखिए फ्रेंड्स, इस Turkish seekh kebab की टेस्ट बहुत ही डिफरेंट होती है, बिल्कुल ही ऑसम। आप एक बार इसे ज़रूर घर में ट्राई कीजिए। आप जैसे यहाँ नॉर्मल seekh kebab बनाते हैं उससे बिल्कुल ही डिफरेंट इसका टेस्ट होता है। तो इसी तरह से हमें सीख के ऊपर इसे लगाना है। जैसे हम नॉर्मल seekh kebab बनाते हैं, दो उंगलियों की मदद से seekh kebab को इस तरह से हल्के हल्के हाथों से प्रेस करना है और जब seekh kebab में अच्छी सी शेप आ जाए तब इसे हमें दो उंगलियों की मदद से Turkish seekh kebab जैसी शेप देनी है। इस कबाब को हमें न ज़्यादा मोटा बनाना है और न ज़्यादा पतला करना है। और बस ये देखिए, इस तरह से अब हम इसमें अपने अंगूठे और उंगली की मदद से हल्के से शेप देंगे। ये देखिए, और आप देख सकते हैं इसमें बिल्कुल Turkish seekh kebab जैसी शेप आ गई है। तो इसी तरह से हमने सारे कबाब को तैयार कर लिया है और अब इसे हमें पैन पे ग्रिल करना है। कबाब को ग्रिल करने के लिए मैंने फ्लैट तवा का यूज़ किया है। आप इसे पैन में या ग्रिल पैन पे भी बना सकते हैं। तो इस पे मैंने पहले थोड़ा सा तेल डाला है और अब इसे ब्रश की मदद से हमें स्प्रेड कर लेंगे।
गैस की फ्लेम मीडियम टू लो रखनी है और इसी फ्लेम पे हमें कबाब को ग्रिल करना है। तवे के ऊपर हमने seekh kebab को रख लिया है और इसे पहले एक साइड दो से तीन मिनट तक हमें कुक करना है। जब तक कि इसमें अच्छा सा कलर ना आ जाए, इसे फ्लिप नहीं करना है। और जैसे ही इसमें अच्छा सा कलर आने लगेगा गोल्डन, तो बस दो से तीन मिनट में इसे हमें फ्लिप करना है और फिर दूसरे साइड भी कुक करना है। इसे ओवर कुक नहीं करना है वरना ये जल जाएगा। और ये देखिए फ्रेंड्स, बातों ही बातों में ज़बरदस्त खुशबूदार Turkish seekh kebab हमारा बनकर तैयार हो चुका है। और अब इसे हम गर्मा गर्म सर्व कर लेंगे। तो चलिए इसे हम निकाल लेते हैं। इसे सर्व करने के लिए मैंने इसके साथ एक सैलड तैयार किया है और इसे नींबू के साथ सर्व करना है। तो फ्रेंड्स, इस रेसिपी को एक बार आप घर में ज़रूर ट्राई कीजिए और हमें कमेंट कर कर ज़रूर बताइए आपको हमारी ये रेसिपी कैसी लगी। मिलते हैं हम आपसे एक नई रेसिपी के साथ, तब तक आप अपना ख्याल रखिए।